स्वागत करते हैं सभी का चैनल पर एक बार फिर से। सेकंड राउंड काउंसलिंग ऑलमोस्ट देखिए यहाँ पर क्या हो गया कि स्टॉप करा दी गई है, बट यहाँ पर केजीएमयू से रिलेटेड आपका एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें आपको यहाँ पर 28 से लेकर के 30 नवंबर तक एडमिशन की प्रोसेस कंप्लीट करवाने के लिए कहा गया है। तो क्या ये सभी लोगों को जाना होगा या फिर केजीएमयू के ही छात्र जाएंगे जिनको केजीएमयू में मिला है? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट नोटिस है, उसको भी समझें और थोड़ा सा आपको इन्फॉर्म करना चाहेंगे अलग से आपकी सेकंड राउंड की काउंसलिंग के लिए क्या आपको पर्टिकुलर डेट टाइम मेंशन करने के लिए दोबारा से साइट पर कोई अपडेट होगा या नहीं होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर नए हैं तो चैनल को जल्दी से subscribe करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। टेलीग्राम इंस्टाग्राम चाहते हो तो वो भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका ये केजीएमयू के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था जो कि 24 तारीख को किया है। इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा जो छात्र हैं वो परेशान हैं, क्या सभी को जाना होगा? तो देखिए यहाँ पर आपको इन्फॉर्म कराया गया है आपके स्टेट मेडिकल फैकल्टी के द्वारा, ठीक है, 2023-24 के जो द्वितीय काउंसलिंग में जिनको अलॉटमेंट लेटर मिला है, केजीएमयू के जो छात्र रहेंगे जिनको केजीएमयू में मिला है, ठीक है, पैरामेडिकल की तरफ से, तो उन सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि यहाँ पर आपका 28/11/2023 से लेकर के 30/11/2023 तक, ठीक है, सुबह के 10 से लेकर के 3 बजे तक आपके एडमिशन की प्रोसेस आपको कंप्लीट करवा लेनी है। उसके बाद यहाँ पर फीस के लिए थोड़ा सा इन्फॉर्म किया गया है कि आपकी टोटल जो फीस लगेगी यहाँ पर 43,000 लगेगी जी, ठीक है, यहाँ पर आपके प्रथम वर्ष के लिए। उसके बाद चौबीस हज़ार रुपये आप सबमिट कर चुके होंगे, जो कि यहाँ पर जैसे कि आपने पता है कि यहाँ पर उन्नीस हज़ार रुपये और आपकी सिक्योरिटी फ़ी मिला करके आपके टोटल यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये होते हैं। बट यहाँ पर जो आपको सबमिट करना है वो टोटल ओवरऑल आप, आपके 43 यहाँ पर सबमिट करना है, ठीक है, तो 43,000 आपको सबमिट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये KGMU institute of paramedical science payable at Lucknow at पक्ष में देय होगा, यानी कि आपको ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। जो आप यहाँ पर शेष बचे हुए 19 के आपके हैं अलग से जो मैं बता रही हूँ, वो आपको ड्राफ्ट के द्वारा सबमिट करना होगा और जो ड्राफ्ट आप बनवाएंगे वो केजीएमयू के अकॉर्डिंग ही बनवाएंगे, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको वेबसाइट दे रखी है यहाँ पर, अभ्यर्थी द्वारा केजीएमयू की वेबसाइट, ठीक है, आपको ये वेबसाइट दी गई, पैरामेडिकल प्रवेश लिंक पर दिए गए 4 हलफनामों को 10 रुपये के नॉन जुडिशियरी स्टाम्प पेपर पर नोटिस द्वारा सत्यापित करना ये अनिवार्य है, इसको लेकर के जाएं, ठीक है, आप स्टाम्प बनवा लीजिएगा, नॉन जुडिशनरी आपको बनवा लेना है। उसके बाद यहाँ पर अन्य दस्तावेज हैं जो कि यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स हैं, वो भी यहाँ पर एक अटैच किया गया है आपका नीचे स्टेटमेंट। तो यहाँ पर आपको बताया है ये सारे डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे ये भी आपको बता दिया है। तो आपके जैसे कि यहाँ पर copy of online application form जो आपने भरा था, प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर, यहाँ पर ड्राफ्ट देना पड़ेगा आपका 19 के जैसा भी बताया मैंने ऊपर। उसके बाद सर्टिफिकेट है अपने 10th और 12th का, ठीक है, और यहाँ पर आपकी जो मार्कशीट है वो आपकी लगेगी। तो इसी तरीके से आपको सारी चीज़ें अपनी ये सब लेकर के जाना है, ठीक है। तो अभी आप अच्छे से इसको पढ़ेंगे और अच्छे से अपना सारा डॉक्यूमेंट्स को क्लियर करेंगे और अपना सभी चीज़ों का यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये आपको नोटिस दे रखा है। क्या गया है कि आपको हर एक डॉक्यूमेंट का टू सेट बनवा लेना है, ठीक है। एक तो ओरिजिनल होगा, एक कॉपी सेट होगा, यानी कि आपको टोटल थ्री बनवा लीजिए, एक ओरिजिनल और दो कॉपी सेट बनवा लीजिए, एक अपने पास रख लीजिए, अगर सबमिट नहीं होता कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आगे चल करके तो आपको सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए ही होंगे ना। किसी भी तरीके से आप कहीं फॉर्म भरने चले गए तो वहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट है ओरिजिनल वो सबमिट हो जाएगा, तो आप करोगे क्या, तो एक कॉपी अपने लिए भी ज़रूर बनवा लें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया के जी एम यू छात्रों के लिए। उसके बाद देखिए थोड़ा सा और यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद में आपको ये कुछ दिखा रखा है एक नोटिफिकेशन के तौर पर कि यहाँ पर कुछ टेक्निकल इशू है आपके राउंड टू के लिए, जो कि अभी होल्ड कर दिया है काउंसलिंग को, और आपको नई डेट ज़रूर अनाउंस करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। तो सभी लोगों को अभी नहीं जाना है, तो ये सिर्फ और सिर्फ के जी एम यू के लिए ही नोटिस रिलीज़ किया गया था और के जी एम यू के जो छात्र हैं वो ही जाएं और वो ही एडमिशन लें। अगर आपको फिर भी डाउट लगता है तो आप 28 से 30 तक जहाँ पर भी आपको कॉलेज मिला आप जाकर वहाँ चेक कर सकते हैं, आप चले जाइए, घूम आइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया है कि आपको एक नई डेट आपको बताई जाएगी। यहाँ पर देखिए साफ-साफ आपको दिखा दिया है कि new date would be announce soon, आपको नई डेट अनाउंस होगी, उसी के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन होगा, ठीक है। तो आपको घबराने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और स्ट्रेस मत लीजिए, तो थोड़ा वेट करते रहें, साइट जैसे ही चल जाएगी उसके अकॉर्डिंग आपको नई डेट आपके सामने आ जाएगी, उसी हिसाब से आप सेकेंड राउंड में जिसको जहाँ पर अलॉट हुआ है वो जा कर के आप एडमिशन अपना करवा लेंगे, बस इतना ही है। तो इतना ही आपको समझना है फ्रेंड्स, ठीक है। अदर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन इधर उधर से फेक नहीं लेनी है और आपको डिप्रेस नहीं होना, स्ट्रेस में नहीं आना, ठीक है। तो आप बिल्कुल आराम से रहें। अगर आपको फिर भी लगता है तो आप 28 से 30 के बीच में जाकर के जहाँ पर आपको अलॉटमेंट लेटर मिला है उस कॉलेज में जाएँ और आप पता कर सकते हैं, जाइए, घुमाइए, सारी चीज़ें पता कर लीजिए, फ़ीस के बारे में भी पता कर लीजिएगा और अच्छे तरीके से सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन लेते रहें, ठीक है। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, thanks for watching. और इस पर साइट पर एक्टिव रहें, ठीक है, साइट पर एक्टिव रहें और सारी चीज़ें देखते रहें कैसे आपकी डेट और कब तक आ जाती है। तो चलिए, thanks for watching dear friends.